और जैसे अभी हमने पहले बोला है, इट इज़ वेरी ईजी, बहुत सिंपल है। जैसे क्वेश्चन मान लिया, हमने बोला कि f define from R plus to R and f x is equals to x minus one by x, ठीक है। ऐसे लिया, if then find whether f x is into और onto. अच्छा, जब कंपेयर करते हैं, कंपेयर करते समय डोमेन का कोई रोल नहीं। डोमेन का रोल तो क्या है, डोमेन के अंदर हम रेंज निकालेंगे बस, और कोई रोल नहीं, ठीक है, गुड। तो इस वाले केस में डोमेन ऑफ एफ क्या हो जाएगा, आर प्लस, ये ठीक है। को डोमेन क्या हो जाएगा, को डोमेन हो जाएगा आर। कहाँ से देख के पता लगा हमें, ये वाला देख के पता लगा, ये कोडोमेन है, ये डोमेन है, ठीक है। रेंज क्या होगा वो निकालेंगे, ठीक है। तो एफ एक्स बराबर क्या होगा, x minus one by x. अब जैसे भी रेंज निकालते हैं वैसे निकाल लिया। कैसे निकालेंगे, तो उसके लिए एक तो ये देख लिया कि जैसे आर प्लस डोमेन है तो ये आर प्लस में तो हर जगह डिफाइन है, वो तो होना ही चाहिए। कभी भी ऐसे नहीं हो सकता कि हम ऐसी वैल्यू लिख दें क्वेश्चन में जहाँ पे डिफाइन ही ना हो, फिर तो वो क्वेश्चन ही गलत हो गया। तो ये तो हमेशा ही होगा कि इसके अंदर तो ये डिफाइन होगा ही होगा, ठीक है। रेंज निकालने के लिए हमने इसको डिफ्रेंशिएट कर लिया, तो x का डेरिवेटिव वन, इसका derivative plus one upon x square. अच्छा, अब ये वाला एक्सप्रेशन क्या होगा, positive, one upon x square तो कभी नेगेटिव हो नहीं सकता, तो अगर हमने वन में ये ऐड किया तो ये तो हमेशा ही पॉजिटिव आएगा। ये पॉजिटिव आया तो उससे हमें क्या पता लगा, this implies f is increasing function. Arrow का मतलब क्या है, इंक्रीजिंग है, ऊपर बढ़ रहा है, मतलब इंक्रीजिंग Function है, ठीक है। अच्छा, जो डोमेन है जीरो से लेके इन्फिनिटी, जीरो से आगे आगे बात कर रहे हैं, जीरो भी नहीं है ऑफकोर्स, आर प्लस में जीरो नहीं आता, तो जीरो के आगे आगे तो एक्स हो चाहे वन बाई एक्स हो, उन दोनों को कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। इस बात का मतलब क्या है कि चाहे एक्स का ग्राफ बनाओ चाहे वन बाई एक्स का ग्राफ बनाओ, वो ग्राफ कॉन्टिन्यूस बनेगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमने ये लिख दिया, also in R plus f x is continuous.
ठीक है, तो अब इस बात का मतलब क्या है? इस बात का मतलब ये है कि जो ग्राफ है वो इंक्रीजिंग है, लगातार ऐसे बढ़ रहा है और कॉन्टीन्यूस है। तो जो सबसे पहला पॉइंट आएगा वहाँ तो सबसे छोटा वैल्यू आ जाएगा और सबसे आगे वाले पॉइंट में सबसे बड़ा वैल्यू आ जाएगा। ठीक है, तो डोमेन क्या है? Domain, domain is open zero से इन्फिनिटी। तो एक बार हम जीरो की तरफ चले गए, एक बार इन्फिनिटी की तरफ चले गए। ये देखने के लिए वैल्यू कहाँ जा रहा है। अगर x zero को जा रहे हैं तो x minus one over x में क्या होगा, ये इन्फिनिटी को जाएगा, ये जीरो को जाएगा। तो इस माइनस की वजह से ये पूरा वैल्यू कहाँ जाएगा, पूरा वैल्यू कहाँ जाएगा, माइनस इन्फिनिटी को। ठीक है, और अगर x infinity को जा रहे हैं, दोबारा समझ में आ रहा है ना, क्योंकि f डैश पॉजिटिव आया उससे तो हमें पता लगा कि Function इंक्रीजिंग है। फिर अगर डोमेन a से b तक है, जैसे इस वाले केस में a और b का काम कौन कर रहा है, जीरो इन्फिनिटी, इंक्रीजिंग Function है तो सबसे बड़ा वैल्यू सबसे आगे आएगा, सबसे छोटा वैल्यू इधर आएगा। तो इधर मतलब जीरो है, इधर मतलब इन्फिनिटी है। तो x अगर इन्फिनिटी को जाएगा तो फिर इसमें क्या होगा, x minus one over x में, अब ये वाला टर्म जीरो को चला जाएगा, वन अपॉन इन्फिनिटी। हमने ये नहीं बोला कि x infinity है, हमने बोला कि x infinity की तरफ जा रहा है, मतलब x बढ़ता ही चला जा रहा है, तो उसका रेसिप्रोकल घटता चला जाएगा तो जीरो को चला जाएगा, और ये इन्फिनिटी को जा रहा है तो इन्फिनिटी माइनस जीरो कहाँ जाएगा, इन्फिनिटी को। इसका मतलब क्या है कि जीरो की तरफ जाओ तो वैल्यू माइनस इन्फिनिटी को जा रहा है, इन्फिनिटी की तरफ जाओ तो वैल्यू ऊपर इन्फिनिटी को जा रहा है, मतलब ये y का वैल्यू है ये और ये, तो इसने तो सारा कवर कर लिया, कुछ बचा ही नहीं। तो this implies range of function is minus infinity से प्लस इन्फिनिटी। कॉन्टीन्यूस है तो माइनस इन्फिनिटी और प्लस इन्फिनिटी के बीच में कोई वैल्यू छूटेगा नहीं। ठीक है, अच्छा जो क्वेश्चन दे रखा था उसमें यहाँ पे आर लिखा है तो मतलब कोडोमेन आर है, तो रेंज और कोडोमेन क्या हो गया, बराबर, कोडोमेन बराबर हो गया, तो इसलिए Function क्या हो गया, hence function is onto, range और कोडोमेन बराबर हो गया इसलिए। ठीक है, तो इफेक्टिवली इसमें ऑन टू इन टू का तो एक लाइन का ये लास्ट लाइन का कंपैरिजन है कि बराबर है या कोडोमेन ज़्यादा है बस, बाकी तो इसेंशियली ये लिमिट का क्वेश्चन है। ठीक है, ओके, अब नेक्स्ट क्वेश्चन ले लेते हैं। हम्म। फिर क्वेश्चन टू, वही इनटू ऑन टू बताना है, और एफ मान लिया हमने डिफाइन कर दिया आर प्लस से R plus and F x बराबर से एक्स स्क्वायर, तो आंसर क्या आएगा? यहाँ तो एफ एक्स कितना है, एक्स स्क्वायर, ये डोमेन है, ठीक है, और ये क्या है, कोडोमेन, रेंज निकालना है। तो f x is equal to x square का जो ग्राफ है वो तो ऐसे बनता है, ये ठीक है, ये तो पूरा ग्राफ बन गया y is equal to x square का। बट उसने क्वेश्चन में क्या बोला कि डोमेन तो केवल आर प्लस ही है, आर प्लस का मतलब क्या है, जीरो से इन्फिनिटी तक, तो मतलब जो डोमेन है वो तो इसके आगे आ गई है, तो इससे पहले वाला ग्राफ तो हमें चाहिए ही नहीं क्योंकि वो डोमेन भी नहीं है, तो हमने मिटा दिया, ये तो चाहिए ही नहीं हमें, ठीक है। तो यहाँ पे भी ओपन आ जाएगा क्योंकि आर प्लस में ओपन जीरो से इन्फिनिटी होता है, तो ये ग्राफ बचा, ये अब ग्राफ हो गया y बराबर एफ एक्स का। अब इसमें अगर देखोगे कि वाई एक्सिस पे कितना कवर हुआ, तो ये पॉइंट तो जीरो है और ऊपर कहाँ तक जा रहा है ये इन्फिनिटी तक, तो जीरो से इन्फिनिटी तक पूरा कवर हो गया। तो अब ऐसे बोल सकते हैं from graph range is equal to zero से इन्फिनिटी, उसका मतलब क्या है आर प्लस, ये ठीक है। तो ये तो रेंज हो गया, और कोडोमेन जो है वो ये पहले से लिखा हुआ है वो भी आर प्लस है, तो कोडोमेन और domain range, sorry codomain and range बराबर है, डोमेन से कोई मतलब नहीं। तो कोडोमेन, कोडोमेन एंड रेंज बराबर है, this implies ये भी ऑन टू हो गया, ये भी ऑन टू Function हो गया, ठीक है। अब लिख लेते हैं एग्जाम्पल थ्री। अगर मान लिया हमने लिखा एफ आर से लेके आर प्लस एफ एक्स बराबर एक्स क्यूब, तो आंसर में क्या आएगा, डोमेन क्या है आर, ठीक है, मतलब पूरा ग्राफ आएगा। तो एक्स क्यूब ग्राफ तो हमने पहले बनवाया था, ऐसे बनता है, origin x axis Y axis, तो इसने वाई एक्सेस पे क्या कवर किया, पूरा कवर कर लिया, तो फिर ग्राफ से इसका रेंज कितना आ गया आर, पूरा ग्राफ बनेगा, ठीक है। कोडोमेन क्या है that is R plus. तो अगर मैं पूछूँ कि फिर ये क्या हुआ, इनटू या ऑन टू, तो बहुत सारे बच्चे गलती से क्या चिल्लाएँगे कि इनटू, बट ऐसा नहीं है, इनटू नहीं होगा, क्योंकि इस वाले केस में कोडोमेन जो है वो छोटा हो गया। अगर कोडोमेन छोटा हो गया ऐसा तो होना ही नहीं चाहिए, तो ये तो Function ही नहीं है। ऐसा नहीं बस केवल ये देख लेंगे ज़्यादा कम है, बस ये भी डिपेंड करता है कि ज़्यादा कौन है और कम कौन है। <clears throat> तो इस वाले केस में as codomain is a subset of range, hence this is not a function, not a function. Even odd की तो सॉरी क्या बोलते हैं, इनटू ऑन टू की तो बात ही नहीं उठती क्योंकि Function ही नहीं है। तो इनटू ऑन टू से रिलेटेड क्वेश्चन में हमें क्या करना है इफेक्टिवली, कि कोडोमेन हमेशा क्वेश्चन में दे रखा होगा, ठीक है, और डोमेन दे रखा होगा। हमें क्या करना है कि जो गिवन डोमेन है उसके अंदर रेंज निकालना है और फिर कंपेयर करना है। कंपेयर करना कोई भारी काम नहीं है, कोई भी कर सकता है। और रेंज निकालना हमने पहले से सिखा रखा है, ठीक है। रेंज में तो बहुत टाइम लगा है, बहुत सारे वीडियोस अगर भूल गए तो वापस जाके देखो इसको। बाकी तो एक लाइन का क्वेश्चन है और कुछ है ही नहीं इसमें।